Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal एंड आज हम इंपॉर्टेंट करने वाले हैं एक economy का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है Border Adjustment Tax. तो रिसेंटली ये Border Adjustment Tax न्यूज़ में था, जी एस थ्री के अंदर आपको पूछा जा सकता है, प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो समझेंगे क्यों इंडिया लगा रहा है Border Adjustment Tax को, क्या इसके कंपोनेंट्स हैं और क्या हमें इसकी ज़रूरत पड़ी है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो Unacademy के आर्टिकुलेट चैनल की हैं वो मिलती रहें। You should also join our Telegram channels, तो आप लोगों को हमारे Telegram चैनल्स को भी ज्वाइन करना चाहिए जिससे कि आपकी UPSC की तैयारी अच्छे से हो सके, क्योंकि आपको इसमें रेगुलर अपडेट्स मिल जाएंगे, PDF फाइल्स मिल जाएंगी और अन्य रिसोर्सेज जो भी आपके एग्जाम से संबंधित हैं वो सारे के सारे यहाँ पे डाल दिए जाते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये Unacademy Articulate का Telegram चैनल है। इसके अलावा ये मेरा पर्सनल डिस्कशन ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी, आप इसे सर्च करेंगे तो Telegram पे आ जाएगा। इसके अंदर आपके कोई भी सवाल जवाब हो तो वो आपको सभी एड्रेस किए जाते हैं। एंड ये मेरा अनिकेत सर के नाम से Telegram चैनल है जिसपे मेरी और जो अपडेट्स हैं वो आती रहती हैं, तो आपको इसको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। ऑफकोर्स ये सब फ्री है। तो हमारे नए तीन बैचेस शुरू हो रहे हैं Unacademy प्लस पे, जो कि आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन कराएंगे 2020-21 के प्रीलिम्स के लिए एंड ऑफकोर्स मेंस के लिए, और पूरा इंटरव्यू कोर्स भी इसमें कवर होगा। तो आप देख सकते हो कि ये बायलिंगुअल बैच है, इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों का ही इस्तेमाल किया जाएगा। ये हिंदी ओनली बैच है जिसके अंदर अगेन अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा आपको कंफर्टेबल रहेगा। एंड ये इंग्लिश ओनली बैच है, अगर आपको रीजनल लैंग्वेजेस आती हैं या फिर हिंदी नहीं आती, आप इंग्लिश मीडियम से पढ़ते हैं तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट बैच है। तीनों के अंदर ही आपका जो बैच है वो 15 जून से स्टार्ट हो रहा है और आपका पूरा कंप्लीट इसमें सिलेबस कराया जाएगा। प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज़ भी कराई जाएगी, डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होंगे और इंटरव्यू प्रिपरेशन भी कराई जाएगी। एंड आप अगर मेरा कोड यूज़ करते हो ANI7 तो आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 24 मंथ्स का प्लान है जिसमें आपको 67% तक ऑफ मिल जाता है एंड 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग my code. And अगर आप 12 मंथ्स का प्लान लेते हो तो आपको 54% डिस्काउंट मिलता है और ANI7 code use करके आपको 10% एक्स्ट्रा और डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा हमारा एक all India free mock test हो रहा है 21 जून को, जिसके अंदर आप पार्टिसिपेट कर सकते हो और अपनी सेल्फ असेसमेंट देख सकते हो कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं और आपको कितनी प्रिपरेशन की किस एरिया में ज़रूरत है। So recently Niti Aayog member has favoured imposing a border adjustment tax यानी कि BAT on the imports to provide a level playing field to the domestic industries. तो NITI Aayog के जो मेंबर हैं उन्होंने कहा है कि हमें एक bat टैक्स लगा देना चाहिए, Border Adjustment Tax, जिससे कि जो भी इम्पोर्ट इंडिया में आ रहा है, तो सपोज करो चाइना कुछ इम्पोर्ट कर रहा है इंडिया में, सपोज टॉयज इम्पोर्ट कर रहा है, तो इसके ऊपर जो इसका प्राइस आएगा उस प्राइस पे हम bat लगा देंगे, यानी कि Border Adjustment Tax लगा देंगे। उसके बाद जो इसका प्राइस होगा इंपोर्टेड गुड्स का वो इंक्रीज हो जाएगा और इससे डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ को जो प्राइस है वो थोड़ा रिड्यूस होगा। तो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ को एक लेवल प्लेइंग फील्ड मिल जाएगी और डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ जो है वो चल पड़ेंगी, क्योंकि उनका सामान बिकेगा, डिमांड क्रिएट होगी, सप्लाई क्रिएट होगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, तो ओवरऑल हमारी economy को बूस्ट मिल सकता है। तो economy को अपलिफ्ट करने की, economy को चलाने के लिए आप कह सकते हो ये स्टेप लिया जा रहा है या इस स्टेप के बारे में सोचा जा रहा है। एंड ऑफ कोर्स जो इसका मेन रीज़न है वो कोविड नाइन्टीन है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के बाद हमने देखा कि सारी की सारी जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा ठप हो चुकी हैं, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा ज़ोरों पे है और काफ़ी सारे लोगों का नुकसान हो रहा है। तो कहीं ना कहीं इसलिए हम ये स्टेप जो है वो ले सकते हैं। This suggestion has come in the backdrop of USA China trade tensions, जो यूएसए और चाइना का trade वॉर हो रहा है, which is expected to rise even further post COVID nineteen. और कोविड नाइन्टीन के बाद हम देख रहे हैं कि यूएसए और चाइना के बीच में काफ़ी ज़्यादा टसल बढ़ गया है, स्ट्रगल बढ़ गया है और इनके रिलेशन ज़्यादा अच्छे नहीं रहे हैं। और यूएसए की बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो चाइना से विड्रॉ भी कर रही हैं। प्लस यूएसए और चाइना के बीच में एक न्यू कोल्ड वॉर वाला भी आप कह सकते हो कंसेप्ट स्टार्ट हो रहा है, जिसके ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो में डिस्कशन किया हुआ है। तो उन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए ये bat टैक्स लगाने की बात की जा रही है, border adjustment tax. So BAT होता क्या है? So BAT is a duty that is proposed to be imposed on imported goods in addition to the customs levy that gets charged to the port of entry. तो यानी कि यहाँ पे आपको पोर्ट ऑफ एंट्री के ऊपर जो कस्टम्स देने पड़ रहे हैं वो तो देने ही पड़ रहे हैं, उसके ऊपर bat लगेगा। सो बेसिकली आप कह सकते हैं एक किस्म से डबल टैक्सेशन हो गया। यहाँ पे आपका जो प्राइस आ रहा था, यहाँ पे कस्टम्स ऑलरेडी लग रहा था, तो कस्टम टैक्स आपका ऑलरेडी लग रहा है, उसके बाद भी आपको एक एक्स्ट्रा bat टैक्स जो है वो लगाया जा रहा है। So it is in addition to, तो ये एक ऑल्टरनेटिव नहीं है, ये उसकी जगह पे नहीं है, ये एक एडिशनल टैक्स है। BAT is a fiscal measure, यानी कि एक फाइनेंशियल मेजर है, फिस्कल का मतलब फाइनेंशियल मेजर है, that imposes a charge on the goods or services in accordance with the destination principle of taxation. तो डेस्टिनेशन पे आने के बाद गुड्स के ऊपर चार्ज किया जाता है, तो उस तरह के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को आ, का ये टाइप है। Under this principle government taxes products based on the location of their sale to the final consumer rather than on the location of the product or origin. तो गवर्नमेंट इसमें क्या करती है कि आप कहाँ पे सामान बेच रहे हो उस हिसाब से टैक्स लगाती है, रादर देन कि आप कहाँ कहाँ पे सामान को प्रोड्यूस कर रहे हो या बना रहे हो। तो ये इसके अंदर मेन डिफरेंस आ जाता है। Thus to adjust the tax at the border of a country. तो बेसिकली बॉर्डर के ऊपर आपका टैक्स लगाया जाएगा का मतलब हुआ कि आप इंडिया में सामान बेच रहे हो, तो आप कहाँ से लाए हो उससे हमें मतलब नहीं है, आपने कहाँ पे बनाया उससे भी हमें मतलब नहीं है, आपने किस चीज़ से बनाया, किस चीज़ से ओरिजिन हुआ इस प्रोडक्ट का उससे भी हमें मतलब नहीं है, लेकिन आप अल्टीमेटली बेच कहाँ रहे हो, इंडिया में बेच रहे हो, तो इसलिए हम इस पर टैक्स लगाएंगे।
Taxes imported products and domestically produced products sold in the market on the same basis at the same rate and exempts from this tax products exported for the sale to the foreign customers. तो बेसिकली वही है कि आपकी economy को बढ़ावा देने वाली बात है, इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स पे टैक्स लगाओ, डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स को थोड़ा बढ़ावा दो ताकि एक लेवल प्लेइंग फील्ड हो जाए, दोनों के ऊपर बराबर सा टैक्स लगे और जो आप फॉरेन कंट्रीज में भेज रहे हो, एक्सपोर्ट कर रहे हो, उनके ऊपर टैक्सेस ना लगाओ। तो वही वाली स्ट्रैटेजी है। तो जैसे मैंने आपको बताया, economy को बूस्ट करने के लिए स्ट्रैटेजी बनाई गई है। Generally, BAT seeks to promote equal condition of competition for foreign and domestic companies supplying products or services within the taxing jurisdiction. तो इनका कहना है कि हम ऐसा नहीं करते कि डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को फेवर करें, रादर हम एक लेवल प्लेइंग फील्ड पे ले आते हैं तो जो प्राइस है वो बराबर आ जाए, तो इंपोर्टेड जो कंट्रीज हैं उनका भी नुकसान ना हो, लेकिन जो डोमेस्टिक कंट्रीज हैं उनका भी नुकसान ना हो, दोनों को एक लेवल प्लेइंग फील्ड मिल जाए। उसके बाद it's up to the quality of the product and customer की चॉइस और प्रेफरेंसेस के ऊपर डील करता है कि वो किस चीज़ को एक्सेप्ट करना चाहता है। तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है कहने का मतलब। अब वर्ल्ड trade ऑर्गेनाइजेशन इस पर क्या कहता है, W T O allow rules allow for the adjustment of certain types of internal, internal uh, taxes at the border under certain conditions. The main conditions are, तो WTO इन चीज़ों को अलाउ करता है लेकिन कुछ कंडीशंस में, जैसे कि tax must be applied equally to imports and like domestic products, यानी कि अगर आपने पाँच परसेंट bat लगाया, सपोज कीजिए आपने पाँच परसेंट bat लगाया, तो आप ये इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स पे भी लगाएंगे और डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स पे भी लगाएंगे, दोनों ही प्रोडक्ट्स पे आप इसको लगाओगे अलाइक, ठीक है, सेम तरह से। The tax must be borne by a product and not to be direct. ये जो है प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट वेरी कर सकता है, प्रोडक्ट के ऊपर टैक्स लगेगा। A permitted border tax adjustment must not subsidize export. इसके अंदर ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप सब्सिडाइज कर रहे हो अपने EXPORTS को, कि ये सब कंडीशंस फुलफिल होती हैं तो आप bat टैक्स लगा सकते हो। अब आ जाते हैं impact of BAT on the trading partners. At the macro level, यानी कि लार्जर लेवल से अगर आप एक बर्ड्स आई व्यू से पूरी economy को देखते हो, with imports reduce and exports increase the country can cut its trade deficit. तो सबसे बड़ा फायदा होता है कि आपके जो IMPORTS हैं वो कम हो जाते हैं क्योंकि बंदा सोचता है टैक्स देना पड़ेगा, EXPORTS बढ़ जाते हैं क्योंकि बंदे को लगता है कि मुझे फ़ायदा होगा, प्रॉफिट्स बढ़ेंगे, तो अल्टीमेटली आपका जो trade डेफिसिट है वो रिड्यूस हो जाता है, तो आपको trade सरप्लस हो सकता है, यानी कि trade के अंदर प्रॉफिट हो सकता है, जो किसी भी कंट्री के लिए, किसी भी economy के लिए फेवरेबल कंडीशन मानी जाती है। If a country is a major export market for many developing countries, then the tax plan, plan will have serious adverse effect on them after implementation. तो सपोज करो जिस कंट्री ने लगाया है, तो हम अगर यहाँ पे यूएसए को इमेजिन कर लेते हैं कि डेवलपिंग की बात करें तो इसको समझाने के लिए मैं कह रहा हूँ, तो यूएसए अगर bat लगा देता है और यहाँ पे बहुत सारे कंट्रीज़ हैं जो डेवलपिंग कंट्रीज़ थे जो इसको बेचते थे, सपोज इंडिया था, चाइना था, पाकिस्तान था, बांग्लादेश था, तो इन सभी डेवलपिंग कंट्रीज़ का काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है क्योंकि उनके जो इंपोर्टेड गुड्स हैं, मतलब यूएसए के लिए वो इंपोर्टेड गुड्स हो गए, वो महंगे हो जाएंगे और अगर उनकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है जो कि डोमेस्टिकल प्रोडक्शन है तो लोग जो है उसको प्रेफर नहीं करेंगे।
BAT may render some firms less profitable and if prices are forced upwards, they may lose competitiveness with substitute products or locally made simpler products. Again बहुत सारी कंपनीज ऐसी भी हो सकती है जिनका प्रॉफिट कम हो जाएगा, क्योंकि सपोज करो आपने पाँच परसेंट टैक्स लगा दिया तो एक किस्म से आपका पाँच परसेंट प्रॉफिट सारा, सारा ही चला गया, अनटिल अनलेस आप उसे किस तरीके से प्राइसेस बढ़ा करके कस्टमर से नहीं निकलवा लेते। लेकिन अगर आप प्राइसेस बढ़ाओगे तो आपकी कंपटीशन में आप वीक पड़ जाओगे, क्योंकि अगर आप अभी सौ रुपये की चीज़ बेचे तब आपने एक सौ पाँच की कर दी तो हो सकता है एक सौ दो रुपये की कोई सिमिलर प्रोडक्ट आपको ऑलरेडी मार्केट में मिल रहा हो किसी और कंपनी का, या किसी डोमेस्टिक कंपनी का एक सौ दो रुपये में मिल रहा हो जो कि इक्वली गुड हो, सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट हो। तो उस केस में फिर अगर आप प्राइस बढ़ाते हो तो आपका नुकसान होगा कॉम्पिटिशन से, अगर आप प्राइस नहीं बढ़ाते तो आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा। तो इसलिए बहुत सारी कंपनीज को नुकसान हो जाता है इस तरह का अगर कोई bat टैक्स लगाया जाता है तो। Various taxes such as electricity duty, mandi tax, clean energy cess, royalty are imposed on the domestic goods, leading to escalation of prices. This has given imported goods advantage in India. तो वो कह रहे हैं कि अभी इंडिया के अंदर जो इंपोर्टेड गुड्स हैं उनको फ़ायदा इसलिए हो जाता है क्योंकि वो सस्ती प्रोडक्शन करते हैं और उनके ऊपर कोई खास लंबा चौड़ा टैक्स इंडिया नहीं लगाता। वेयर एज जो अपने खुद के डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं उनको गवर्नमेंट लूटने पे लगी रहती है, उनके ऊपर बहुत सारे टैक्सेस लगाती रहती है, जैसे कि electricity tax, mandi tax, clean energy cess, royalty tax etcetera etcetera. तो आप स्वच्छ भारत टैक्स भी हम पे ही लगा दो, सब कुछ आप डोमेस्टिक लोगों पे लगा देते हो। लोग अल्टीमेटली फिर वो कंज्यूमर से निकालना चाहते हैं पैसा, क्योंकि कोई भी बिजनेसमैन नहीं चाहेगा कि मेरा प्रॉफिट कम हो, तो वो अल्टीमेटली उसका रेट जो है वो बढ़ जाता है। तो जब डोमेस्टिक चीज़ भी आपको एक सौ दस रुपये की मिलेगी और इंपोर्टेड चीज़ एक सौ पाँच रुपये की मिलेगी, और आपको पता है कहीं ना कहीं इंपोर्टेड ज़्यादा बढ़िया है तो आप इंपोर्टेड ही लोगे। तो इससे इंपोर्टेड की मार्केट इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गई और जो डोमेस्टिक गुड्स हैं उनकी बहुत ज़्यादा कम हो गई। और रिसेंटली अगर आप देख रहे हो तो कपड़ों के अंदर भी यही हो गया कि कपड़े भी अब डोमेस्टिक, पहले आप जब भी कपड़ा लेने जाते थे चाहे किसी भी कंपनी का लें तो वो ज़्यादातर मेड इन इंडिया कपड़ा होता था, लेकिन अगर आप अब किसी भी कंपनी का कपड़ा लेने भी जाओ, चाहे रीबॉक हो, चाहे एडिडास हो या किसी भी और कंपनी का कपड़ा हो, तो वो मेड इन वियतनाम या मेड इन बांग्लादेश आपको मिलता है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि इंपोर्टेड गुड्स जो हैं वो सस्ते पड़ते हैं डोमेस्टिक गुड्स के कारण, क्योंकि इंडिया की जो पॉलिसी, टैक्सिंग पॉलिसी है वो इस तरह की है। लेकिन अगर अब bat टैक्स आ जाता है तो इससे क्या होगा कि बांग्लादेश और वियतनाम का कपड़ा महंगा हो जाएगा, इंडिया का कपड़ा कंपैरेटिवली सस्ता लगेगा, या फिर आप कह सकते हो एक लेवल प्लेइंग फील्ड लगेगी लोगों को, और फिर अगर उन्हें इंडिया का कपड़ा पसंद आएगा तो वो इंडिया का कपड़ा खरीदना पसंद करेंगे और जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है वो रिवाइव हो जाएगी। Complaints have always been raised by Indian industries about such domestic taxes that get charged on domestically produced goods as these duties are embedded into the product. तो अगेन सेम चीज़ है, क्योंकि वो इतने सारे टैक्सेस लगा देते हैं और इन टैक्सेस को उन्हें अल्टीमेटली कंज्यूमर से वसूलना पड़ता है, क्योंकि अदरवाइज अगर नहीं वसूलेंगे तो खुद का प्रॉफिट कम हो जाएगा, तो इसलिए उनका सामान महंगा हो जाता है। तो इसलिए इंडस्ट्रीज़ जो हैं, उनके जो यूनियंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा कंप्लेंट हमेशा इंडियन गवर्नमेंट को इस बारे में करती रही हैं, ऑल्दो इस पर कोई सुनवाई नहीं हुई। However, many imported goods do not get loaded with such levies in respective country of origin, and this gives such product price advantage in India.
तो हमारी जो इंडस्ट्रीज एसोसिएशंस होती हैं उनका ये भी कहना है कि बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं स्पेशली चाइना की तरह की, ये अपने लोगों को सब्सिडीज़ देती हैं या कोई भी टैक्स नहीं लगाती। इससे क्या होता है कि उनका सामान सस्ता बनता है और उनका प्रॉफिट भी रहता है। तो सपोज करो कि आपने एक चीज़ अस्सी रुपये में बनाई, बीस रुपये आपने प्रॉफिट रखा, सौ रुपये आपका प्राइस हो गया, ये आपका प्रॉफिट हो गया, ये आपकी कॉस्ट होगी, ये हो गया आपका सेल प्राइस। अब आप सौ रुपये में उसे बेचना चाहते हो, गवर्नमेंट आती है, गवर्नमेंट आप अब जहाँ पे चाइना है, गवर्नमेंट यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं लगा रही और यहाँ पे आपको सौ रुपये में ही बेचने दिया, तो आपका फाइनल प्रोडक्ट सौ हो गया। अब एक और सिचुएशन लेते हैं, अस्सी रुपये आपने कॉस्ट बनाया, बीस रुपये आपने प्रॉफिट रखना है, सौ रुपये हो गया। अब इसके ऊपर आपका टैक्स ले गया दस दस रुपये, दस रुपये आपसे गवर्नमेंट ने मांग लिए, अब एक सौ दस रुपये हो गया, इसका सामान नहीं बिकेगा। उसके बाद एक और सिचुएशन हो सकती है एटी ट्वेंटी हंड्रेड, और यहाँ पे एक कंट्री है जो आपको दस रुपये का डिस्काउंट दे रही है, नब्बे रुपये, कि तू नब्बे में बेच, आपको तो पूरा प्रॉफिट मिल रहा है, आपका क्या है, आप नब्बे में बेचोगे। तो इस तरीके से तीन सिचुएशंस अराइज हो सकती हैं। तो इंडस्ट्रियल एसोसिएशंस ये कहती हैं कि हमारे यहाँ आप ये वाला एक सौ दस वाला काम क्यों करते हो, जिससे कि हमारा सामान अपने ही कंट्री में बिकना मुश्किल हो जाता है। आपको या तो हमें सब्सिडीज़ देनी चाहिए या फिर कुछ नहीं देना चाहिए ताकि हम ओपन मार्केट में कम्पीट कर सकें। It was highlighted that advocating self-reliance under uh, Atmanirbhar Bharat vision should not imply that India would embrace isolationist policies. India has to glo- be global, but with a supply chain which is more local. तो आत्मनिर्भर भारत के अंदर अगर आप इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर देते हो तो इसका मतलब ये नहीं कि हम आइसोलेशन में जा रहे हैं, हम आइसोलेशन में नहीं जा रहे, लेकिन हम सप्लाई चेन को लोकल लेकर जाना चाहते हैं, यानी कि हम लोकल ट्रेडर्स को, डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को, डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को अपलिफ्ट करना चाहते हैं। तो उसके लिए मेन चीज़ क्या है कि आप या तो बाहर वालों पर टैक्स लगाओ या इंडिया वाले डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स पे टैक्स ना लगाओ। वो हमारी जो सरकार है वो छोड़ना नहीं चाहती, क्योंकि अगर डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को आप टैक्स नहीं लगाओगे तो सरकार का रेवेन्यू कम होगा। So with this we have completed the topic of border adjustment tax. I hope आपको समझ में आ गया होगा। एंड अगर आपको अभी तैयारी आपने शुरू की है और आपको बेसिक economics वगैरह अभी नहीं आती तो आप यहाँ पे अपने डाउट्स पूछ सकते हो, मेरे से ग्रुप में पूछ सकते हो। एंड ऑफ कोर्स हमारे Unacademy पे और मेरे खुद के चैनल पे भी काफ़ी सारे courses हैं, आप उनको भी एंजॉय कर सकते हो। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने फेवरेट टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है economics या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी उस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं।
सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है, तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कंप्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन, घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे रियल टाइम इंटरेक्शन है टीचर्स के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज डाउट सेशंस ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड PDF भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन PDF फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं।
इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एन नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड ANI7। तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और प्लस टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल रहा है यूजिंग द कोड ANI7। तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.